सो गाइस जब बात आती है प्रीमियम TWS ईयरफोन्स की, वहां पर Sony भाई डेफिनेटली दिग्गजों में शुमार होता है। एंड Sony ने अपना जो WF 1000 XM series है उसका फिफ्थ इटरेशन लॉन्च कर दिया है। Sony का WF 1000 XM5 नाम बहुत बड़ा है और काम भी उतने ही बड़े बड़े हैं भाई। इस TWS के बहुत ही नेक्स्ट लेवल है। ऑलमोस्ट 50 दिन से है मेरे पास। मैंने इस Sony के ईयरफोन को इनके साथ में भी कंपेयर किया है, हल्का सा ये जो एयरपॉड्स प्रो सेकंड जनरेशन है एंड जो सैमसंग का बड्स प्रो 2 है इनके साथ में भी कंपेयर किया है। सब कुछ बताना लो, काफी अच्छे से मैंने इसकी टेस्टिंग करी है। फ्लाइट वगैरह में मैंने इसके नॉइस कैंसिलेशन वगैरह सारी चीजें टेस्ट करा है। सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में कैसा एक्सपीरियंस है। So hey what's up guys, my name is Zahir and this is the Sony WF-1000XM5. So let's begin. So guys, सबसे पहले जो Sony का नाम है Sony WF, ये पहले आ जाता है सबसे ऊपर, ठीक है। WF रहा तो TWS के लिए, अगर WH है तो वो हेडफोन के लिए, ओवर द ईयर हेडफोन। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन, अगर WF देखा तो TWS, WH देखा तो हेडफोन। इतना कंफ्यूजिंग नाम है, लेकिन भाई स्टार्ट करते हैं। ऑलमोस्ट मेरे पास चालीस पचास दिन से ये वाला TWS है। सो सबसे पहले गाइस आप लोग unboxing देख लो, जो मैंने काफी टाइम पहले किया था। So this is the box of the latest Sony headphones. Actually ये बॉक्स नहीं है, ये तो सिर्फ हम लोग को मिला है फॉर द म्यूजिक। काफी स्पेशल बॉक्स है भाई। यहाँ पर हमें एक Sony ब्रांडेड बॉटल देखने को मिल रही है, जो काफी बढ़िया बॉटल है। एंड ये प्रॉपर जो मतलब चाय वगैरह पीने के लिए काफी मस्त बॉटल है। इसके अंदर चाय गरम गरम रख दो, हॉट हॉट रहेगा, कोल्ड कोल्ड रहेगा। नाइस, अच्छी बॉटल है। ये बॉटल में एक चीज़ मस्त है, बटन दबाओ, लॉक अनलॉक, पानी बाहर निकालने के लिए। उसके बाद एक Sony ब्रांडेड पेन भी देखने को मिल रही है, which has a really good quality. And then एक डायरी देखने को मिल रही है हमको, ये भी Sony की ब्रांडेड डायरी है। भाई क्या नेक्स्ट लेवल लेदर है भाई इसका। सब्सक्राइब Tech Buffet कर दो दोस्तों, कर दो। देन हमको मिलता है हमारा मेन प्रोडक्ट। ये packaging अगर आप लोग परचेस करते हो इस हेडफोन को, तो ये पर्टिकुलर packaging आपको मिलेगी ये वाली Sony WF-1000XM5। काफी जबरदस्त तगड़े वाले हेडफोन है ये, काफी महंगे भी हैं। ओपन फ्रॉम हियर, देखो कुछ इस तरह से पैक रहता है। देन ऊपर से ये ओपन होगा। पेपर का कुछ ज़्यादा ही ख्याल रखा गया है, बहुत ही सिंपल काइंड ऑफ सस्ती packaging लग रही है मुझे, बट ठीक है, वैसे भी packaging वेस्ट ही होती है, तो यहाँ पर एनवायरनमेंट का काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखा गया है। The quality of the earbud भाई, मतलब वीडियो वगैरह मैंने देखा था ना तो मेरे को थोड़ा बड़ा लग रहा था, लेकिन रियल लाइफ में काफ़ी स्मॉल है, काफ़ी कॉम्पैक्ट है। मतलब quality is pretty amazing actually. यहाँ पर बटन आपको देखने को मिलता है, इधर USB type C port है। क्वालिटी सही है, ये ईयरबड्स है। एंड इसके अंदर मीडियम वाले आते हैं। And these are not just your ordinary plastic tip, these are foam tips भाई, मेमोरी फोम वाले टिप्स है भाई साहब। अभी बहुत ही ज्यादा हायर क्वालिटी का लग रहा है। और ये जो गोल्डन कलर में बनाया है क्या दिख रहा है। तो ये हो गया हमारा मेन ईयरफोन। उसके बाद और ओपन करेंगे तो एक और बॉक्स देखने को मिलता है। एंड देन यहाँ पर आपको Q R code and on सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। यहाँ पर कुछ पेपर वर्क्स है बेसिकली।
देन अंदर हमको यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स देखने को मिल रहे हैं। एंड ये भी सब फोम के ही ईयर टिप्स है भाई साहब। और इसके अंदर यहाँ पर लार्ज है, स्मॉल है, सुपर स्मॉल है। और इसके अंदर आई थिंक मीडियम वाले लगे हुए हैं ऑलरेडी। और ये एक USB type A to type C cable देखने को मिल जाती है Sony ब्रांडेड। सही है, ये सारे प्रोडक्ट्स हैं। लेट्स इंस्टॉल दिस एप्लीकेशन. देखो अच्छा आ गया, बॉक्स के अंदर से निकालने के बाद में ही आया है। W X one thousand X M five. Now it is connected. Hands free Google Assistant setup करना पड़ेगा बट। तो ये जो पूरा है प्लास्टिक में ही बना है, इवन जो ईयरबड्स है पूरे प्लास्टिक में है, लेकिन काफी अच्छे क्वालिटी का प्लास्टिक है, मजबूत है, कहीं से हल्का फील नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर मैं अगर हल्का दबाता हूँ ना तो यहाँ से हल्का सा ये बाहर आता है, बट ये थोड़ा सा चलता सा कुछ मेरे को ऐसा प्रॉब्लमेटिक देखने को नहीं मिला। काफी मजबूत है, अच्छी क्वालिटी है, काफी स्लिम ट्रिम छोटा है, तो आप बैग में रख सकते हो इजीली, अपने जींस की छोटी वाली पॉकेट है ना उसके अंदर भी डाल सकते हो, तो कोई दिक्कत है नहीं यहाँ पर। ये मेरे को थोड़ा सा लगा कि थोड़ा सा और स्ट्रांग होना चाहिए था, लेकिन कुछ ऐसा बड़ी बात नहीं है, सही है क्वालिटी ओवरऑल। बाकी लुक की बात करूँ तो ये जो पूरा ब्लैक में है, matte black, it looks very nice. यहाँ पर गोल्डन कलर में Sony की ब्रांडिंग है, और जो ईयरबड है वहां पर ऊपर का जो पोर्शन है, जो टच पोर्शन है वो पूरा मैट में है, अंदर का पूरा पोर्शन ग्लॉस में है ब्लैक कलर। और ये जो गोल्डन एक्सेंट है उसके साथ में जो भाई इसका लुक आता है वो एक डिस्टिंक्ट लुक आ जाता है। लाइक ये जो गोल्डन एक्सेंट के वजह से सबको मालूम पड़ जाएगा कि भाई हाँ ये Sony का हेडफोन है, ये एक अपनी आइडेंटिटी क्रिएट कर लिया है। और बाकी एक जो सिंगल ईयरबड है वो सिर्फ 5.9 ग्राम का है, तो हल्का होने की वजह से भी थोड़ा सा फायदा है, और मैट होने की वजह से ज्यादा इस पे फिंगरप्रिंट और गंदगी मेरे को देखने को नहीं मिली। बाकी यहाँ पर आपको यूएसबी टाइप सी पोर्ट और यहाँ पर आपको एक एलईडी लाइट देखने को मिल जाती है, जिससे आपको स्टेटस मालूम पड़ेगा, जैसे अभी फिलहाल बैटरी लो है। और यूएसबी टाइप सी पोर्ट के बाजू में ही आपको एक बटन देखने को मिलता है पेयरिंग के लिए, ये बहुत अच्छी चीज है भाई। नहीं तो लास्ट ईयर जो W F one thousand X M four था उसके अंदर डबल जो ईयरफोन है उस पर टैप करके रखना पड़ता था, फिर वो पैर होता था, वो सरदर्द था। भाई ये मस्त है, अपना दबा के रखो फटाफट पैर हो जाता, सॉर्टेड रहता। बाकी कंफर्ट की बात करूँ तो जो लास्ट ईयर का एक्स एम फोर था उसके कंपैरिजन में डेफिनेटली यहाँ पर जो एक एक ईयर टिप है वो काफी छोटा हो गया है। जो ये ईयर टिप है ये पूरा फोम में है, काफी अच्छे क्वालिटी का फोम है भाई, आप कान में डालोगे ना क्या मस्त परफेक्ट बैठता है। हालांकि एक दो दिन आपको लगेगा इससे एडजस्ट होने को, ऐसा पहले दूसरे दिन आपको थोड़ा सा ऐसा अनकंफर्ट सा फील आएगा, डिस्कम्फर्ट जो मुझे भी फील आया, बट जैसे दो तीन दिन आप यूज करोगे ना तो जैसे आप इसकी आपको आदत पड़ेगी, आपके कान में वो जो मतलब फोम ईयर टिप है उसका जो मोल्ड है वो आपके कान के शेप के हिसाब से परफेक्ट बैठने लगेगा ना भाई, बहुत कंफर्टेबल हो जाएगा। और जो इसका ये फोम वाला ईयरबड है, ये ईयर टिप भाई ये इतना तगड़ा है ना कि कान में लगाते ऐसा सील करता है जैसे एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन वैसे ही ऑन हो गया, बहुत ही ज्यादा नेक्स्ट लेवल है। ये इतना ज्यादा आइसोलेशन करता है कि मैं जो नॉर्मल कोई भी दूसरे ईयरफोन्स जिसमें एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन है उसको जब मैं ऑन करता हूँ और इसका एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन ऑफ रखने के बाद भी इसका जो आइसोलेशन है वो ज्यादा है। सोचो इतना तगड़ा है इसका ये जो पैसिव आइसोलेशन है because of this memory foam tips. बाकी छोटा और लाइट वेट होने के साथ ज्यादा कंफर्ट में मेरे को कोई प्रॉब्लम आया नहीं, तो मेरे को अच्छा लगा भाई। हालांकि जब मैं एयरपॉड्स यूज करता हूँ तो मेरे को एयरपॉड्स थोड़े से ज्यादा कंफर्टेबल लगते हैं कंपेयर टू, अभी भी ये थोड़े से बल्कि लगते हैं। अगर देखो साइड बाय साइड दिखाऊं मैं तो कुछ एयरपॉड्स ऐसा दिखता है और ये देखो ये कुछ इस तरह से दिखता है। तो एयरपॉड्स अभी भी थोड़े से छोटे और थोड़े से लाइट वेट मेरे को फील होते हैं। हालांकि ये भी पहले कंपेरिजन में काफी बढ़िया हो गया भाई, तो ये चीज मेरे को काफी अच्छी लगी। इसके अंदर जो एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन आता है भाई, वो मैं एक चीज डेफिनेटली बोल सकता हूँ, मैंने काफी सारे महंगे महंगे ईयरफोन्स भी यूज कर रखे हैं and I have to say without a doubt भाई one of the best earphone है when it comes to the active noise cancellation. देखो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एम्बिएंट साउंड कंट्रोल, ऐसा ऑप्शन है, इसका ऐप है बेसिकली। यहाँ पे एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन ऑन करोगे तो एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन पूरा साइड का जो आवाज है आपका आसपास का वो सब कैंसिल आउट हो जाता है। अब वहां पर ये एयरपॉड सेकंड जनरेशन है प्रो और ये है सैमसंग का बड्स प्रो टू। इन दोनों से कंपेयर करूँ ना भाई, ये तो वैसे भी कोई कंपटीशन में ही नहीं है, ठीक है। ये एक बहुत ही तगड़ा ईयरबड था जो बहुत ही ज्यादा तगड़ा एक्सपीरियंस देता था when it comes to the active noise cancellation. But जब मैंने इनको यूज करा भाई, मेरा दिमाग हिल गया। क्या नेक्स्ट लेवल नॉइस कैंसिलेशन है भाई, पूरा सन्नाटा कर देता है। मतलब मैं ऑफ पे भी रखता हूं ना, जब नॉइस कैंसिलेशन कुछ भी ऑन नहीं रहता ना, उसके बावजूद भी खाली इसके फोम ईयर टिप्स इतने तगड़े हैं ना जो इसके एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का लेवल ऑलमोस्ट मैच कर देते हैं भाई, इतना पावर है। हालांकि एक चीज मैं बोलूंगा कि भाई ये इतना ज्यादा सील करता है ना कि आपको ऐसा पैक होने वाली फील आएगी, इसके अंदर वो चीज नहीं आती, ये चीज मैंने नोटिस करी है। अच्छा, नॉइस कैंसिलेशन भाई बहुत ही ज्यादा लाजवाब है। मैं इसको पहन के प्लेन वगैरह में जब मैंने ट्रैवल किया, कुछ भी प्रॉब्लम मेरे को नोटिस नहीं हुआ, इंजन इंजन की जो आवाज आती कुछ भी नहीं आई भाई, बहुत ही तगड़ा है भाई। अगर मैं फिफ्टी परसेंट वॉल्यूम पे भी कुछ भी सुनता हूँ ना, जरा भी आवाज बाहर की नहीं आती भाई, मतलब मार्केट में भी खड़ा हूं ना तो भी नहीं आएगी, इतनी तगड़ी नॉइस कैंसिलेशन। हालांकि जो एम्बिएंट मोड है इसका, जो ट्रांसपेरेंसी है, वो डेफिनेटली अभी भी मैं बोलूंगा कि एयरपॉड्स का ज्यादा बेटर है यहाँ पर, अगर मैं एयरपॉड से कंपेयर करूँ तो। बट अगर ये खाली अकेला इंडिविजुअली बोलूँ तो बढ़िया है, अपना काम चल जाएगा, आपको दिक्कत नहीं आएगी। बाकी फीचर्स तो भाई भर भर के हैं इसके अंदर। जैसे एक जेस्चर वाला फीचर है, ऐसा हेड नॉट करोगे तो फिर कॉल एक्सेप्ट हो जाएगा, ऐसा करोगे तो कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा, वो सब फीचर भी आप शो ऑफ कर सकते हो अपने दोस्तों के सामने। यहाँ पर ऐसा ये वाला जो ईयरबड है, इसको टैप एंड होल्ड करता हूँ, हेलो हु आर यू, तो मेरे को गूगल असिस्टेंट, हाँ इसके अंदर ऑन नहीं हुआ है, मतलब इसके थ्रू ही डेटा लेता है, फोन के थ्रू ही, लेकिन फोन के अंदर गूगल असिस्टेंट पॉपअप नहीं हुआ, डायरेक्ट इसके अंदर ही उसने चाइम आया गूगल असिस्टेंट का, एंड गूगल असिस्टेंट को मैंने कुछ भी पूछा ना तो वो सारी चीजें मेरे को मिल जाती है। तो बहुत नेक्स्ट लेवल है ये चीज भाई। इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग फीचर्स है, जैसे स्पीक टू चैट है, अगर स्पीक टू चैट मैं एनेबल कर दूंगा तो जैसा मैंने बोलना चालू किया तो तुरंत ही एम्बिएंट मोड चालू हो गया, आजू बाजू की आवाज एकदम मेरे को सुनाई देने देगी। वैसे मैं चुप बैठूंगा ना जैसे, गया वापस से ये नॉइस कैंसिलेशन ऑन हो गया, वापस से एम्बिएंट मोड चालू हो गया, देखो यहाँ पे दिख रहा है।
अच्छा ये पंद्रह सेकंड तक लेता है। शॉर्ट करते हैं अपन। ऑफ हो गया, वापस ऑन हो गया। तो जैसे मैं बोलूंगा वैसे ये डिटेक्ट करेगा कि स्पीच आ रही है और तुरंत ही एम्बिएंट मोड ऑन कर देगा। और एम्बिएंट मोड को आप एक्सपेक्ट भी वो कर सकते हो, मतलब चेंज भी कर सकते हो, कितना एम्बिएंट मोड आपको चाहिए कितना नहीं चाहिए, वो सारी चीज़ें। तो बहुत सारे फीचर्स यहाँ पर आपको भर भर के मिलेंगे इस एप्लीकेशन के अंदर। Sony का जो ये हेडफोन वाला एप्लीकेशन है, यहाँ पर स्टेटस मिल जाता है, यहाँ से आप उसको बहुत सारी चीज़ें चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल देखो, सबसे पहले तो आपको ये देखने को मिलेगा, उसके बाद साउंड में आपको सारा इक्वलाइजर देखने को मिल जाएगा। इक्वलाइजर में जाके आप सारी चीज़ें अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, क्लियर बेस बन बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। फिर फाइंड योर ओन इक्वलाइजर वो स्टार्ट करेगा, पूरा एनालाइज करेगा आपके कान के शेप वगैरह को, बहुत सारी चीज़ों को एनालाइज करने के बाद करेगा। अपना जो टच जेस्चर्स है उनको चेंज कर सकते हो, हेड जेस्चर्स ऑन कर सकते हो जो मैंने बताया। सॉफ्टवेयर अपडेट का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। हर भर के ऐप में सारे फीचर्स हैं, तो आप अपना एक बार ऐप एक्सप्लोर करोगे ना तो आपको मजा आ जाएगा। बाय द वे, इसके अंदर आपको ब्लूटूथ 5.3 देखने को मिलता है, जिसके हेल्प से कनेक्शन बहुत स्टेबल, बहुत स्मूथ रहता है, आपको दिक्कत कहीं पे भी नहीं आएगी कनेक्शन में। अब ब्लूटूथ 5.3 के साथ में इसके अंदर एलडेक देखने को मिलता है भाई। अब Sony है प्लस एलडेक का सपोर्ट है, तो साउंड क्वालिटी तो मेरे को बोलने की जरूरत नहीं, तो यहाँ पर एलडेक मिल जाता है। एंड भाई when it comes to the sound quality, जो इसका डिफॉल्ट मोड है, ठीक है, उसके अंदर भी जो प्यारा साउंड ये देता है ना, एकदम क्रिस्प क्लियर, बहुत ही नेक्स्ट लेवल साउंड मिलता है भाई। मतलब जो सब गाने मैंने पहले सुन रखे हैं उन गानों को मैं इस ईयरफोन से वापस जब सुनता हूँ ना, तो भाई एक स्टार्क डिफरेंस मेरे को फील होता है जो साउंड स्टेज है उसके अंदर, ठीक है, मतलब मजा ही आ जाता है। अगर मैं सस्ते तीन हजार चार हजार वाले टी डब्ल्यू यूज कर रहा हूँ, उनसे अगर इस पे आता हूँ तो भाई बहुत बड़ा डिफरेंस मेरे को फील होता है। तो भाई साउंड क्वालिटी में तो लाजवाब है, स्पेशली बेस में भाई। बेस तो एकदम तगड़ा है इसका, क्लियर बेस अगर बढ़ा दो, बेस बूस्ट पे रख दो भाई, तो इतना पंची, इतना तगड़ा बेस है, वो एकदम धमधम वाला बेस नहीं है कि आपका सर फाड़ देगा। आपको ऐसा लगेगा नहीं कि ये बेस आपका म्यूजिक खराब कर रहा है एक्सपीरियंस कहीं से भी। लाइक बेस आने की वजह से कुछ कुछ होता है कि वोकल्स मडी हो जाते हैं, यहाँ पर वो एकदम क्लियरली सेपरेट फील होगा, तो बहुत ही क्लियरली आपको सुनाई देगा दोनों के बीच का सेपरेशन, जो मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगा यहाँ पर। बहुत नेक्स्ट लेवल साउंड क्वालिटी है, मजाक नहीं कर रहा हूँ, मजा आ जाता है। अगर आप इसका इक्वलाइजर ऑफ भी कर दोगे ना भाई, इतना तगड़ा, इतना अच्छे वोकल्स इसके निकल के आते हैं ना, एकदम क्रिस्टल क्लियर वोकल्स है भाई। तो आपको जो हाइज है, जो मिड्स है, वो भी बहुत अच्छे से सुनाई देंगे, और जो इवन हाइज है वो भी अच्छे क्वालिटी की हाइज प्रोड्यूस करने की कैपेबिलिटी रखता है। तो मुझे तो पर्सनली इसके साउंड क्वालिटी से कोई शिकायत नहीं, भाई बहुत ही ज्यादा सुपर्ब है। अब और होना भी चाहिए भाई, क्योंकि पच्चीस हजार रुपए के ईयरबड्स है, तो अच्छा साउंड नहीं मिले तो फिर फायदा ही क्या है ना। बाकी कॉल क्वालिटी की बात करूँ तो इनके अंदर बहुत सारे माइक्स है एंड सुपर्ब कॉल क्वालिटी है। अभी मैं अगर आपको यहाँ पर एक छोटा सा सैंपल सुना दूं।
गाइस अभी जो आप लोग आवाज सुन रहे हो ये इन ईयरफोन्स के माइक से आ रही है, वो भी सामने वाले फोन में रिकॉर्ड हो रहा है, मेरे फोन में रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। मैंने फोन किया है सामने वाले फोन में सामने जिसको आवाज जा रही है उस एंड पे रिकॉर्ड हो रहा है। तो जो।
जैसा आपने सुना कॉल क्वालिटी भी एकदम बढ़िया है, ठीक है, तो उसमें भी दिक्कत नहीं है। अब बैटरी लाइफ की बात करूँ तो अनएक्सपेक्टेडली बैटरी लाइफ बहुत ही ज्यादा सुपर है। अच्छा, बड़े हैं काफी ईयरबड्स हैं, तो आप एक्सपेक्ट भी करोगे कि बैटरी लाइफ आपको अच्छी मिलेगी, तो हाँ भाई ANC ऑन करने के बाद भी आठ आठ घंटे की बैटरी लाइफ मिल जाती है। और इस ईयरबड से आप लोग इसको दो तीन बार भी चार्ज कर लोगे ना तो आपको दिक्कत नहीं है भाई, डेढ़ घंटे में फुल ईयरबड चार्ज हो जाता है। तो बहुत ही तगड़ी बैटरी लाइफ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगी, तो उसमें भी मेरे को कोई शिकायत देखने को नहीं मिली। अब लेटेंसी की बात करूँ तो भाई देखो, पहली बात तो ये है, ये एक महंगे TWS है, तो आई डोंट थिंक सो कि इतना महंगा TWS कोई गेम खेलने के लिए लेता होगा। लेकिन उसके बावजूद भी मैं अगर बात करूँ वीडियोस वगैरह में तो मेरे को जरा भी लेटेंसी देखने को मिली। अब अगर बेसिक गेम्स खेल रहे हो तो उसके अंदर भी आपको ज्यादा लेटेंसी नहीं मिलेगी, ठीक है। लेकिन अगर आप हाई एंड गेम खेलते हो, कॉम्पिटेटिव गेम खेलते हो, तो मैं आपको ऐसा TWS सजेस्ट ही नहीं करूंगा, चुपचाप वायर वाले ईयरफोन यूज करो, क्योंकि कोई भी TWS ले लो दुनिया के, सब TWS में आपको कुछ ना कुछ हल्की फुल्की मिनिमल लेटेंसी तो मिलती है और कॉम्पिटेटिवनेस आपका वो वहां पर खत्म कर देती है। तो बेटर यही है कि आप वायर वाले ईयरफोन्स ले लो। लेकिन इसकी लेटेंसी मतलब वीडियो वगैरह में, इवन बेसिक गेमिंग में कुछ भी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से यूज कर सकते हो, ठीक है। अब अगर ओवरऑल बात की जाए तो ये वाला ये पर्टिकुलर ईयरबड जो है Sony का, ये पच्चीस हजार रुपए में आपको मिलता है। उस प्राइस में आपको एयरपॉड्स भी देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन एयरपॉड्स मैं एंड्रॉइड लवर्स के लिए नहीं सजेस्ट करूंगा, ये जो मैं डेफिनेटली बोलता हूँ भाई। अगर आपके पास आईफोन है, आप एप्पल इकोसिस्टम में हो, देन आपको एयरपॉड्स आपके लिए सही है। लेकिन अगर आप एंड्रॉइड लवर हो तो आपके पास ऑप्शन है एक सैमसंग के बड्स प्रो टू का, और उसके बाद ये एक्स एम फाइव Sony के, ये दोनों में से आपको कोई भी अगर एक लेना होगा ना भाई, तो डेफिनेटली ये सैमसंग से तो बेटर ही है भाई। नॉइस कैंसलेशन लाजवाब, साउंड क्वालिटी में मैं डेफिनेटली बोलूंगा कि तीनों kind of same sound quality follow करते हैं, लेकिन जब अच्छा क्वालिटी का बेस जहां बात आ जाती है वहां पर ये Sony वाले फिर भी बाजी मार जाते हैं। इवन इन दोनों के कंपैरिजन में Sony की जो साउंड क्वालिटी में बेस में स्पेशली जो रिचनेस है वो ज्यादा है। बाकी ओवरऑल मेरे हिसाब से भाई definitely one of the best TWS है when it comes to noise cancellation and sound quality भाई। एंड Sony का नाम जुड़ा है, एलडेक है, सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाती है, आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। तो अगर आप प्रीमियम क्वालिटी का TWS ढूंढ रहे हो तो डेफिनेटली आप इस पे नजर रख सकते हो अपनी। बहुत तगड़ा और बहुत इंप्रूव TWS इस बार बनाया है भाई Sony वाले ने। बाकी इतना ही था, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। And thank you so much for watching this video guys, bye bye.